नमस्कार आपका अमारे न्यूस चैनल UK24 न्यूस में स्वागत है मौसम अलट अब बात करते हैं डीजल पेट्रोल के दामों की उत्राखण में जाने क्या है आज डीजल और पेट्रोल के दाम जाने आज देश और प्रदेश में क्या कुछ हैगा खास CCEA की बैठक प्रत्याशी पर मोहर लग जाएगी पार्टी की पहली सूची आने की उमीद भी है C.M. पुशकर सिंग धामी भी बैठक में मौजूद रहेंगे गोआ के लिए आप घुशित करेगी C.M. चैरा उत्राखण और पंजाब में आमादी पार्टी के C.M. चैरी की घुशना के बाद आज पार्टी के राश्य सेयोजक और दिली के मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल गोआ की रासानी परजी में प्रेस कॉंफरेंस के दौरान मुख्यमंत्री उमीदवार की घुशना करेंगे नेट योजी काउंसलिंग AIQ का पहला दौर आज से शुरू होगा और राजे कोटे के लिए काउंसलिंग 27 जनवरी 2022 से शुरू होगी इसके लिए बाद अनेराउंड की प्रक्रिया पूरी की जाएगी काउंसलिंग के लिए लिंक एक्टिवेट होने के बाद उमीदवार mcc.nick.in पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे जहां डीटेल्स भनने के बाद रजिस्ट्रेशन के लिए फीस पेमिंट करना होगा फिर काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाएगी टीम इंडिया वर्से साउथ अफरिका भारते क्रिकेट टीम आज से तीन वंडे सीरीज साउथ अफरिका के खेलेगी टेस्टर सीरीज के हार को भुलाते हुए केल राहूल की कप्तानी में भारते टीम नहीं शुरूआत करेगी केल राहूल के साथ ओपनिंग शिकर धवन करेंगे सरिता आरे ने के गोलुदेवता के दर्शन मांगी बीजेबी की जीत की दुआ कॉंग्रेस को बताया महिला विरोधी भारते जन्ता पार्टी का दामन थामने के बाद नैनिताल की पूर विधाइक सरिता आरे नैनिताल के गोलुदेवता मंदर पहुँची गोलु देवता के दर्शन करते वे उन्होंने 2022 में बीजेवी की जीत की प्रातना की साथ ही यश्पाल आ रहा वा कॉंगर्स पर महिना विरोधी होने के आरूप भी लगाया टेरी के प्रिती ने किया कमाल मोती दाल नहरू नैशनल इंसिट्यूट में प्रतम इस्थान पाने पर मिला गोल्ड मोतिलाल नहरू नैशनल इंसिट्टूट उप इलाहबाद प्रयागराज की 2021 के फाइनल परिक्षा मेर प्रत्थम इस्तान हासिल करने पर टीरी के पीती धनाई को गोल्ड मैडल मिला है उनकी इस प्लब्दी पर परीजनों के साथ इस शेतर में खुशी की लहर है लालकोव में तीन गैलन कच्ची शराब के साथ एक तसकर गिरफतार पहले भी जा चुका है जेल लालकोव कोतोली पुलिस ने एक शराब तसकर को गिरफतार किया है तसकर बिना नमबर प्लेट की कार से शराब की तसकरी कर रहा था मौके पर कार से तीन गैलन कच्छे सरारा बरामत किया गया है वहीं आरोपी को जेल भेज दिया गया है मसूरी SDM ने चुनाव को लेकर की बैठक बनाए 178 पोलिंग बूत मसूरी SDM नरिश दुरगापाल ने उत्रखन विदानसभा चुनाव 2022 को लेकर बैठक की इस दौरण SDM ने अधिकारियों को शांती पूर्ण चुनाव संपन कराने को लेकर आफशक दिशा निर्देश दिये उत्रखन के 50 बॉर्डर चेक पोस्ट पर रहेगा सक्त पहरा तीन राज़ों के पुलिस के बीच बना समनव है पुलिस मुख्याले में वीडियो कॉन्फरेंसें के जरिये उत्रखनी माचल प्रदेश और उत्रप्रदेश पुलिस के अधिकार्यों की बैठक हुई ये छात्रें उत्रखन के दूर्गम इलाकों की हैं इनके परिवारों की आर्थिक इस्तिती कमजोर है इस मैख का वेच्छराप और चाकू के साथ 5 लोग गिरफतार मुकदमादाज विदानसा बचनों को देखते वे लकसर पुलिस लगाता नशाता स्क्रों के खिलाफ कारवाई कर रही है इसी करम में कोतवाली पुलिस ने अलग-अलग मामलों में 5 लोगों को गिरफतार किया है उत्राखन असेम्बली इलेक्शन आपका वर्चुल रैली में 40 लाग लोग जोनने का दावा सेकंड फेज जल्द उत्राखन आपने डिजिटल नव परिवर्तन समाद के तेत वर्चुल रैली के पहले फेज में 40 लाग से अधिक लोगों को जोनने का दावा किया है डिजिटल नव परिवर्तन समाद 10 से 18 जनवरी तक लगातार चला था चेकिंग के दोरन कार से बरामत के 7 लाख रुपए जांच में जुटी पोलिस विदान सब चुनों को लेकर उत्राखन पुलिस ने बौर्डरों पर सक्ती बढ़ा दी है पुलिस ने रुपए को जब तकर अगरेम कारवाई में जुट गई है उत्राखन में मिले 4,482 मारीज 6 की मौत उत्राखन में पिशली 24 घंटे में कारोना के 4,482 मारीज मिले जबकि 6 संक्रमित मरीजों के अस्पतालों में मौत हो गई मसोरी इस्थित लाल भादू शास्री राष्ट प्रशासनी का अकादमी के 84 प्रशिक्षू अफसर संक्रमित पाई गए है हला कि गुजास से लोटे इन प्रशिक्षू अफसरों को पहले ही कॉरेंटाइन कर दिया गया था जिला सर्विलांस अधिकारी डॉक्टर राजीव दिक्षित ने इसकी पुष्टी की है 17 वर्शे किशोरी को नौकरी दिलाने का जहासा देकर एक विक्ती ने उसे कार में खीश लिया अपरण के बाद उसे शिर्चाड की इस बीच मुख्या आरोपी और किशोरी को कार्चालक ने बिधाली में उतार दिया और वाफरार हो गया इसके बाद मौके पर किशोरी के साथ जगड रहे आरोपी को इस्तानिय लोगों ने पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया गंगोत्री अमनोत्री के कपाट 3 मई को खोले जाएंगे प्रसिद्य बदरिनाथ धाम के कपाट खुलने की तीथी बसंत पंचमी पर शनिवार 5 फरवरी को नरिन नगर राजमहल में तैक होगी इस दिन गाडू, घडा, यात्रा का दिन निशित किया जाएगा गंगोत्री अमनोत्री के कपाट 3 मई को खोले जाएंगे 100 बार माफी मांगने के लिए तैयार हूँ हरक सिर्णावत कॉंग्रिस में वाप्सी करने के लिए अब बिना शर्ते तैयार हैं इसके लिए वो पोरोसियम हर शावत से एक या सौ बार माफिय मागने की बात कर रहे हैं। हर अक्का कहना है कि कॉंग्रिस में आ रहा हूँ, इससे बड़ी माफिय क्या हो सकती है। उत्राखंड से समदित ऐसी खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक वर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।